Good morning students, subject Hindi में lesson 8 में आज part 4 करेंगे जिसमें आज हम word meaning और क्योसना answer करेंगे तो आप ये notebook में note करेंगे, सब बच्चे अपनी notebook open करेंगे आज उसमें लिखेंगे part 8 टपके का डर heading डालेंगे सब्द अर्थ, तो पहला सब्द है विसाथ, हैसियत, रिस, पानी टपकना, पोखर, तालाव, गत, हालत, अचंबा, आश्चरिय या हैरानी आश्चरिय थोड़ा सा इसमें गलत लिखा हुआ है, सब पूरा आया है लेकिन आदा आएगा आप ठीक कर लेना आगे heading डालेंगे प्रसन उत्तर, ये प्रसन भी दूसरे तरीक के से लिखा हुआ है, तो आप अपने book के according लिख सकते हैं, जैसे book में दिया हुआ है तो पहला प्रसन है आपका, इसमें वैसे तो book में आपकी उपर heading दे रखी है, उसका सबसे छोटा पोता उसके पास ही सोता था और सोते समें दादी से कहानिया सुनता तो आपको heading लिखने की जरूत नहीं है, सिधा आप प्रसन एक लिखेंगे दादी के पास कौन सोता था, तो उतर लिखेंगे आप दादी के पास उनका सबसे छोटा पोता सोता था नेक्स्ट है प्रसन दो, दादी पोते को कौन सी कहानिया सुनाती थी, उतर में लिखेंगे दादी पोते को एक राजा और एक रानी और परी जैसी राजकुमारे की कहानिया सुनाती थी, प्रसन नमबर तीन में आपको कहानिया कौन सुनाता है, तो आप लिखेंगे मुझे कहानिया मैंने तो लिखा जैसे दादी सुनाती है तो आपको जो भी सुनाता है दादा, दादी, पापा, मम्मी जो भी आप उनका नाम लिख सकते हैं प्रसन नमबर चार में है कहानी में टपका कौन है उत्तर चार कहानी में टपका छत से रिषने वाला बारिस का पानी है फिर प्रसन पांच है टपके से सबसे ज़्यादा कौन डरता था उत्तर पांच में टपके से सबसे ज़्यादा से डरता था अब ज़्यादा में इसमें ड प्रसन नमबर 6 है कुमार गधे की तलास में किस के पास आया आप उत्तर 6 में लिखेंगे कुमार गधे की तलास में अपने दोस्त रामू के पास आया प्रसन 7 में लिखेंगे कुमार ने तिनको पत्तों की आवाद सुनकर किसे दो डंडे जड़ दिये और क्यों उत्तर लिखे कुम्हार ने तिनको पत्तों की आवाद सुनकर सेर को दो डंडे जड़ दिये और क्योंकि उसने अंधेरे में सेर को अपना गधा समझ लिया था यह आप नोट बुक में लिखेंगे और साथ-साथ इनको लान भी करेंगे बाकी नेक्स टे हम बासा अभ्यास का काम करेंगे तो आप बासा भ्यास की बुक अपना निकाल के रखना थेंक यू